राजस्थान सरकार ने नई भर्ती हैं उनकी घोषणाएं की है। 2023 में किन किन वैकेंसी के ऊपर है वो आपकी विज्ञप्ति जारी होगी और कितने पदों पर है वो वैकेंसी आपकी आने वाली है, तो इस वीडियो के अंतर्गत बात करेंगे। तो मैं नरेंद्र चौधरी आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपनी यूट्यूब चैनल BROTHER'S CLASSES के अंदर। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। शुरुआत करने से पहले आपसे निवेदन है, डिस्क्रिप्शन के अंदर Watsapp group दिया गया है, वहाँ पर आप जाके ज्वाइन हो सकते हैं। वहाँ पर आपको है पशुधन सहायक का, कृषि प्रवेशक का सभी के ग्रुप है वो आपको मिले जाएंगे, तो आप वहाँ से ज्वाइन हो जाएगा। युवाओं पर नजर बजट में घोषित चार हज़ार सात सौ अड़तीस पदों की स्वीकृति है वो आपके जारी कर दिए हैं। और मिशन रिपोर्ट का टारगेट लेकर चल रही कांग्रेस सरकार ने अर्ली बजट के बाद बजट के बाद अब उसकी स्वीकृति भी तेजी से निकाल रही है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने करीब दो मई में ही 19 विभिन्न विभागों में या संस्थानों में संबंधित बजट में घोषित चार हज़ार सात सौ अड़तीस पदों पर मंजूरी जारी कर दी है। तो जैसे ही आपके सीईटी का रिजल्ट है वो जारी होगा तो वैसे ही आपकी इनकी वैकेंसियों की वो विज्ञप्ति जारी हो जाएगी। सचिवालय में शीघ्र लिपिक एक सौ तेईस पद, पुलिस नए थाने चौकी एवं सर्कल ऑफिस तेरह सौ उनसत्तर पद, प्राविधिक शिक्षण निदेशालय छप्पन पद, विशेष बाघ संरक्षण बल पिचासी पद, राजस्थान स्वास्थ्य विज्ञान यूनिवर्सिटी एक सौ बाईस पद, जोधपुर एमडीएम अस्पताल बीस पद, आवासीय स्कूल एवं छात्रावास अधीक्षक चार सौ सत्तर पद, जोधपुर में पुलिस ट्रेनिंग सेंटर इकतालीस पद, एसओजी में एंटी चीटिंग सेल उनचालीस पद, सूचना आयोग बेंच जोधपुर बारह पद, जोधपुर विकास प्राधिकरण सोलह पद, महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता दो सौ तीन पद, पशुधन सहायक एवं जलधारी अठारह सौ पद। इसमें नौ सौ पद हैं वो आपके पशुधन सहायक के हैं और नौ सौ पद है वो आपके जलधारी के हैं। सचिवालय सेवा ढाई सौ पद, जोधपुर मेडिकल कॉलेज नौ पद, पीडब्ल्यूडी नवीन खंड तीस पद, पशु चिकित्सालय अट्ठावन पद, दुर्गापुरा उद्यानिकी कॉलेज अट्ठाईस पद, देवगढ़ भीम में सैनिक कल्याण कार्यालय के लिए सात पद। इन पदों के लिए जो आपके वैकेंसी विज्ञप्ति है वो जारी हुई है। इन वैकेंसी के अंदर है वो आपके सीईटी लागू नहीं है। बाकी वैकेंसी एलडीसी की वैकेंसी है वो आपके राजस्थान पुलिस की वैकेंसी है, इन सभी के लिए आपको है वो एलडीसी के सॉरी सीईटी के रिजल्ट के बाद में है वो आपको इनका नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। सभी वैकेंसी को लगभग सीईटी का रिजल्ट है वो चार से पाँच दिन के अंदर है वो आपको देखने को मिल जाएगा। उसके जस्ट तुरंत बाद है वो आपके सीईटी का वो इन वैकेंसियों का है वो नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।